बॉलिवुड में इन दिनों एक ओनलाइन बेटिंग माम लेके चलते कई पॉपिलर आक्टर्स को ईडी ने समन किया है रिसेंटली इसमें रनबीर कपूर का नाम सामने आया था पर अब एक और पॉपिलर आक्टर्स से इस केस में ईडी पुछताच करने वाली है किसका है वो नाम इस स्टोरी में आगे देखिये ओनलाइन बेटिंग मामले में स्टार्स की लिस्ट लंबी होती जा रही है फिफ्ट अक्टोबर को जहां इस केस में एनफोस्में डिरेक्टरेट ने हीना खान, कपिल शर्मा और हुमा कुरेशी को समन किया था वहीं अब श्रद्धा कपूर का भी नाम इस केस में शामिल हो चुका है According to a report, श्रद्धा कपूर has been summoned by the Enforcement Directorate in link to the online betting case related to the Mahadev app श्रद्धा ने इस आप को प्रमोट किया है and the agency suspects that the payment she received for it might be from the proceeds of a crime Recently, Ranbir Kapoor को भी ED की तरफ से इस मामले में समन किया गया था और 6th October को बुलाया गया था लेकिन उन्होंने mail के जरीए ED से दो हफते का समय मांगा है Reportedly, कुछ personal reasons के चलते, Ranbir को कुछ वक्त चाहिए Reports के मताबिक, Mahadev Gaming App एक ऐसा platform है जहां illegal betting होती है और जो भी stars इस case के साथ जुड़े है उन्होंने इसका promotion किया है and have earned huge money from it दो अन्होंने और भी आपता है और जो, शो, तो झाटें आचित्स प्रूश में अन्होंने खादो किया है इसका और गपमांद में टत्सक्ता है झाल झाल झाल